Hello friends, so welcome back to my channel. तो आज हम स्टार्ट करते हैं English Speaking का नया वीडियो और इस वीडियो में हम सीखेंगे Can का यूज़। Can का यूज़ हम तब करते हैं जब हम आ, कोई सेंटेंस जो है जिसमें हम ये करते हैं कि ये काम हम कर सकते हैं, है ना। ऐसे इसकी पहचान ही होती है कि जैसे मैं ये काम कर सकता हूँ, सकता हूँ, सकती है, सकता है और सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ, है ना, तो यहाँ पे सकता हूँ आ गया। मैं चाय बना सकता हूँ, इसमें भी सकता हूँ आ गया। वह चल सकती है, इसमें सकती है आ गया। तो इस तरह के सारे सेंटेंसेस बनाने के लिए हमें Can की ज़रूरत पड़ती है। तो अब देख लेते हैं इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या होता है। ऑलरेडी मैंने बता रखा है, जैसे सबसे पहले हम लगाएंगे सब्जेक्ट, फिर लगाएंगे हम Can और फिर लगाएंगे एक्शन की फर्स्ट फॉर्म। जैसे पहला सेंटेंस है कि मैं खाना बना सकता हूँ, है ना, तो मैं खाना बना सकता हूँ, इसमें सकता हूँ आ गया, तो सकता हूँ के लिए लगाएंगे हम can. I can make food, I can make food, मैं खाना बना सकता हूँ। तो इसमें सभी सब्जेक्ट के लिए Can का यूज़ करते हैं। जैसे वह खाना बना सकता है, he can make food. वे खाना बना सकते हैं, they can make food, इस तरह से। अब हम देख लेते हैं इंटेरोगेटिव यस नो क्वेश्चंस कैसे बनाते हैं। इसमें हम सबसे पहले Can का यूज़ करेंगे, फिर सब्जेक्ट लगाएंगे और फिर एक्शन की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। फॉर एग्जांपल जैसे अगर मैं पूछूंगा कि क्या आप खाना बना सकते हैं, तो इस क्या के लिए हमने सबसे पहले क्या लगाना है, Can, और आप के लिए लगाएंगे यू। तो can you make food, क्या आप खाना बना सकते हैं, can you make food. अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या वह चाय बना सकता है, तो इसमें हम लगाएंगे can he make tea, क्या वह चाय बना सकता है, can he make tea. अब हम देख लेते हैं कि नेगेटिव सेंटेंसेस कैसे बनाएंगे। तो नेगेटिव बनाने के लिए हमने Can के साथ जो नॉट होता है अलग अलग इसको हम नहीं लिखते हैं, है ना। Can और नॉट को मिला के एक ही वर्ड होता है can not, है ना, अलग अलग वर्ड नहीं लिखते हैं इसको, तो एक साथ लिखते हैं इसको। Can और नॉट को एक साथ मिला के लिखते हैं, एक वर्ड होता है can not, या इसका शॉर्ट फॉर्म होता है C A N apostrophe T, can't, इसको पढ़ते हैं can't. तो फॉर एग्जांपल जैसे मैं खाना नहीं बना सकता हूँ, तो इसको हम लिखेंगे ऐसे I can not, एक साथ I can not make food, या फिर हम बोल सकते हैं I can't make food. हम इसे ऐसे नहीं लिख सकते कि I can और फिर नॉट लगाएं फिर मेक फूड, इस तरह से नहीं लिख सकते हैं।
दूसरा डिफरेंस ये है कि जब रिटर्न इंग्लिश होती है, जब हम लिखते हैं इंग्लिश में कहीं पे भी, तो वहाँ पे can not को एक साथ लिखते हैं और उसकी शॉर्ट फॉर्म जो can't होती है उसे रिटर्न में नहीं लिखते हैं, है ना। तो कहीं पे अगर लिखना हुआ आपने तो I can't नहीं लिखेंगे आप, आप लिखेंगे I can not. एक और डिफरेंस है जैसे ब्रिटिश इंग्लिश और अमेरिकन लैंग्वेज में, है ना। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे अगर मैं यहाँ पे C A N apostrophe can't पढ़ता हूँ, ब्रिटिश लैंग्वेज में इसको पढ़ते हैं can't, और इसी को अगर अमेरिकन लैंग्वेज में देखेंगे, यानी कि अमेरिका वाले अगर इसे पढ़ेंगे या बोलेंगे तो इसको वो बोलते हैं कैंट, कैंट। तो ब्रिटिश में can't और अमेरिकन में कैंट। जैसे मैं खाना नहीं बना सकता हूँ, ब्रिटिश में बोलेंगे I can't make food, और अमेरिकन लैंग्वेज में बोलेंगे I can't make food. अब हम देख लेते हैं कि can का यूज़ किस तरह से करते हैं हम। पहले तो करते हैं हम एबिलिटी के लिए, एबिलिटी मतलब योग्यता। दूसरा हम परमिशन के लिए या रिक्वेस्ट के लिए करते हैं। उसके बाद ऑफर के लिए भी कर देते हैं, कैपेसिटी और पॉसिबिलिटी। तो इनको समझते हैं एक एक करके। जैसे पहले देख लेते हैं एबिलिटी। एबिलिटी मीन्स होता है योग्यता, कोई काम करने की योग्यता है हमारे अंदर, है ना। जैसे इंग्लिश बोलना है, स्पीक इंग्लिश, तो इंग्लिश बोलना एक योग्यता है, एबिलिटी है। तो क्या आप इंग्लिश बोल सकते हैं? तो can you speak English? तो यस, मैं बोल सकता हूँ, I can speak English. और नहीं बोल सकता तो I can not speak English, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकता है I can't speak English. तो इंग्लिश बोलने की एक एबिलिटी है, यानी कि योग्यता है। जैसे हमारे पास एक और वर्ड है यहाँ पे, read the palm. Read the palm का मतलब होता है हाथ देखना, है ना। तो हम हिंदी में तो बोलते हैं हाथ देखना, लेकिन इंग्लिश में बोलते हैं इसको read the palm. Palm में होता है हथेली और रीड मतलब होता है पढ़ना, तो हथेली को पढ़ना होता है वैसे एक्चुअली ये। तो भाई ये भी एक एबिलिटी है। Can you read the palm? तो yes I can read the palm and no I can't read the palm. Next word है कीप your cool, अपना दिमाग शांत रखना। एक वर्ड है कीप your cool. तो can you keep your cool, क्या अपना अपना दिमाग आप शांत रख सकते हो? तो yes I can keep my cool. और नहीं रख पाता हूँ तो I can't keep my cool, कभी कभी अपना दिमाग शांत नहीं रख सकता हूँ। जैसे सिंग अ सॉन्ग, ये भी एक एबिलिटी है। भाई can you sing a song, क्या आप गाना गा सकते हो? तो yes I can sing a song. Can you dance? तो yes I can dance. Can you swim? तो yes I can swim, और no I can't swim. Second आ जाता है हमारे पास कैपेसिटी। कैपेसिटी का मतलब होता है क्षमता, है ना। हमारी बॉडी में कोई किसी कोई काम करने की क्षमता है तो हम यहाँ पे बोलेंगे कैपेसिटी। जैसे भाई अगर कोई पूछेगा कि क्या आप हंड्रेड के जी का वेट उठा सकते हो, can you lift hundred K G weight?
तो अगर कोई कहेगा कि यस मैं उठा सकता हूँ तो क्या बोलेंगे? I can lift hundred K G weight. और नहीं उठा सकता तो I can't, यानी कि I can not lift hundred K G weight, या शॉर्ट में लिख देते हैं I can't lift hundred K G weight. तो ये हमारी बॉडी की क्षमता है, है ना, यानी कि हमारी बॉडी इतना काम कर सकती है, हम कर सकते हैं इतना काम। जैसे क्या आप सिटअप्स कर सकते हैं? Can you do situps. क्या आप खली को, है ना, खली जो पहलवान है, क्या आप खली को हरा सकते हैं? तो can you defeat Khali. क्या आप उसे थप्पड़ मार सकते हैं? तो can you slap him. क्या आप खतरा मोल ले सकते हैं? तो खतरा मोल लेने के लिए मैंने बोला था आपको बेल the cat बोलते हैं, तो can you bell the cat, क्या आप बिल्ली के गले में घंटी बांध सकते हैं? अब नेक्स्ट है पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी का मतलब होता है संभावना। कोई काम होने की संभावना होती है तो उसको हम वहाँ पे लगाते हैं पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी मैंने आपको आ, मे में भी पढ़ाया था कि कोई चीज़ होने की संभावना है तो मे का यूज़ करते हैं, तो Can का यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे अगर हम बोलेंगे कि ये सच नहीं हो सकता है तो that can not be true, that can't be true. भाई ये गाड़ी आपकी है क्या? आपने कहा नहीं ये मेरी नहीं हो सकती है, तो it can't be mine, यह गाड़ी मेरी नहीं हो सकती है। भाई आप सीरियस नहीं हो सकते हो, you can not be serious, you can't be serious. और हम जून में घर जा सकते हैं तो we can go home in June. तो यहाँ पे संभावनाएं हैं इस चीज़ की, तो संभावना के लिए भी हम क्या लगाते हैं? Can. Next है परमिशन, और परमिशन और रिक्वेस्ट, है ना, कोई रिक्वेस्ट कर रहे हैं हम या परमिशन ले रहे हैं हम, तो वहाँ पे भी हम Can का यूज़ कर सकते हैं। जैसे for example, can I ask a question please, क्या मैं एक क्वेश्चन पूछ सकता हूँ? सेकंड है can we go home now, क्या अब हम घर जा सकते हैं? तो ये हम क्या ले रहे हैं? परमिशन ले रहे हैं या रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो you can go home now, अब आप घर जा सकते हैं। एंड आप अभी घर नहीं जा सकते हैं तो क्या बोलेंगे? You can't go home yet. जैसे कुछ एग्जाम्पल और हैं, आप फ्री में ट्रैवल नहीं कर सकते हैं, है ना, फ्री में यात्रा नहीं कर सकते हैं, तो you can't travel for free. दूसरा है student can use calculators during the exams. Student जो है एग्ज़ाम के टाइम पे, ड्यूरिंग the exams का मतलब होता है एग्ज़ाम के समय पे कैलकुलेटर का यूज़ कर सकते हैं, ये उनको परमिशन दे दी है, है ना, परमिटेड है मतलब कैलकुलेटर यूज़ करना। कोई ये कह देता है कि भाई आप यहाँ पे पार्क नहीं कर सकते, जैसे पुलिस वाले कह सकते हैं कि you can not park here, you can't park here. Next है ऑफर। ऑफर का मतलब होता है कि हम किसी को ऑफर करते हैं कि भाई क्या मैं ये कर सकता हूँ, क्या मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ, तो can I help you, can I help you, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ।
क्या मैं आपके लिए यह कर सकता हूँ? Can I do that for you. हम ये ऑफर कर रहे हैं ना, can I do that for you, क्या मैं यह आपके लिए कर सकता हूँ। और क्या मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूँ? Can I do anything for you. अब देख लेते हैं डब्ल्यू एच वर्ड्स वाले, जैसे व्हाट है तो व्हाट से सेंटेंस कैसे बनेगा? भाई मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, what can I do for you. मैं क्या कह सकता हूँ, what can I से। और मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ, what can I say about it. Next है हमारे पास वाई। जैसे कोई कह सकता है कि भाई मैं ये काम नहीं कर सकता हूँ, तो हम पूछेंगे उससे कि भाई आप ये काम क्यों नहीं कर सकते हैं, why can't you do that, क्यों नहीं कर सकते हैं, why can't you do that. जैसे आप मेरी मदद क्यों नहीं कर सकते हैं, why can't you help me. आप उसे क्यों नहीं हरा सकते हैं, why can't you defeat him. आप मुझे सब कुछ क्यों नहीं बता सकते हैं, so why can't you tell me everything. आप मुझे पैसा क्यों नहीं दे सकते हैं उधार, तो why can't you lend me money. Next है वेयर। जैसे वह कहाँ जा सकता है, कहाँ जाने की संभावना है, मतलब वेयर can he गो. भाई मैं कहाँ ठहर सकता हूँ, वेयर can I stay. और मैं आपसे कहाँ मिल सकता हूँ, तो where can I see you. Next word है how. How मतलब कैसे। जैसे आप यह कैसे कह सकते हैं, how can you say that. मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ, how can I help you. जैसे कहीं पे देखा होगा आपने रिसेप्शन में कि है ना, वहाँ पे रिसेप्शनिस्ट पूछती है how can I help you, मैं आपकी कैसे मदद कर सकती हूँ, है ना। यह कैसे हो सकता है, how can it happen. आप ऐसा कैसे सोच सकते हैं, how can you think so. और एक आ, बोलते हैं, अक्सर लोग बोलते हैं कि भाई मैं अपनी इंग्लिश कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ, तो how can I improve my English, how can I improve my English. Next है यहाँ पे who. Who मतलब कौन। भाई जैसे who can bell the cat, who can bell the cat का मतलब होता है कि खतरा कौन मोल ले सकता है, यानी कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांध सकता है, who can bell the cat. इस प्रॉब्लम को कौन सॉल्व कर सकता है, who can solve this problem. उसकी मदद कौन कर सकता है, who can help him. आपको कौन सिखा सकता है, who can teach you. अब देख लेते हैं हम समवन, एनीवन, एवरीवन और नन का यूज़। जैसे क्या कोई मेरी मदद कर सकता है, can anyone help me, है ना। तो इसका आंसर दे सकते हैं कि भाई कोई आपकी मदद कर सकता है, यहाँ पे कोई है जो आपकी मदद कर सकता है, तो हम बोलेंगे समवन can help you. और हर कोई आपकी मदद कर सकता है तो एवरीवन can help you.
और कोई आपकी मदद नहीं कर सकता है तो no one can help you. जैसे इसे हर कोई सॉल्व कर सकता है, है ना, तो everyone can solve it. यह कोई नहीं कर सकता है तो no one can do it. और यह कोई नहीं कह सकता है तो no one can say that. भाई खली को कोई नहीं हरा सकता है तो no one can defeat Khali. अब कुछ वर्ड्स हैं यहाँ पे, इससे आप प्रैक्टिस करना है इसकी, है ना। जैसे put the child to sleep, बच्चे को सुलाना। तो कोई पूछ सकता है कि can you put the child to sleep, क्या आप बच्चे को सुला सकते हो, है ना। ये भी एक योग्यता ही है एक तरह की, can you put the child to sleep. Next word है sort out my problem. Solve करना या सॉर्ट आउट करना एक ही बात होती है। सॉर्ट आउट मतलब होता है सुलझाना, मेरी समस्या का समाधान निकालना। तो can you sort out my problem. Next word है afford a car. Car afford करना, अफोर्ड करने का मतलब होता है कि कार खरीद सकने की क्षमता होना हमारे पास, पैसा है तो भाई पूछ सकते हैं कि can you afford a car, क्या आप कार अफोर्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है speak to him on my behalf. On my behalf होता है मेरी तरफ से, और स्पीक टू हिम होता है उससे बात करना। भाई तो क्या आप उससे मेरी तरफ से बात कर सकते हैं, है ना, यानी कि क्या आप मेरी तरफ से उससे बात कर सकते हैं। Can you speak to him on my behalf. On my behalf मतलब मेरी तरफ से। नेक्स्ट वर्ड है गो हंग्री। गो हंग्री मतलब होता है भूखा रहना। तो क्या आप भूखा रह सकते हो, तो can you go hungry. Next word है आस्क you one thing. भाई क्या मैं आपसे एक बात पूछ सकता हूँ, तो can I ask you one thing. Next है suggest a way out. Suggest a way out होता है कि कोई तरीका सुझाना। Can you suggest a way out, आप कोई तरीका सुझा सकते हैं, मतलब कोई सलाह दे सकते हैं कि ये तरीका है भाई ये काम करने का। Can you suggest a way out. तो स्पोकन इंग्लिश इंप्रूव करने के लिए आपको प्रैक्टिस की बहुत सख्त ज़रूरत होती है, तो इसलिए डेली थर्टी मिनट्स की प्रैक्टिस ज़रूर करना। और ये आपके लिए होमवर्क है, यहाँ पे आप Can का यूज़ कर सकते हैं, अपनी तरफ से कुछ सेंटेंसेस बनाना और उसकी प्रैक्टिस करना। सो, इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching this video.